Hey guys, welcome back to another gameplay video of Minecraft आज हम लोग करने वाले Minecraft में कुछ awesome builds को जो के हमारे world को और भी अच्छा कर देंगे तो इस स्टार्ट करते हम अपना पहला build तो सबसे पहला build होने वाला हमारा Scarecrow तो सcarecrow को बनाने के लिए items चो यूज होंगे वह left में दिख रहे होंगे तुम लोगों को और हम लोगों को सबसे पहले लगानी होगी ग्रिनाइट की वाल को तो अब इस वाल के उपर हम लोग प्लेस करेंगे स्प्रूस के fence को एक fence लगाने के बाद हमें लगा देना है haybell के block को और उसके side में हम लोग लगाएंगे fence के gate को दोनों तरफ लगा देना है अब उसके अपर हम लोग लगाएंगे कावट pumpkin को और उसके उपर एक बर्च के slab को इसको लगाने के बाद हम लोग यहाँ पर लगा देंगे इसके trap door को जो कि दोनों तरफ लगेगा दोनों नहीं तीनों तरफ क्योंकि हमें side में भी लगाना और front में भी और यह इतना simple है कि इसको बच्चा भी बना सकता है तो हमारा next build होने वाला है street light जिसके लिए items तुम्हें पता चली गए होंगे तो यहाँ पर हमें and a side की wall लगाने है उसके बाद हमें spruce के fence लगाएंगे तो मैं इसको 3 block high करूंगी तुम जितना चाह उतना बड़ा कर सकते हो अब हमें and a side का block place करना है और इसके बाद हमें side side में यहाँ पर fence के gate लगा देना है इसके उपर हम लोग place करेंगे एक spruce का trap door और यहाँ पर तुम चाहो तो यह fence लगा सकते हो जिस पर अपनी light को लगाने है और तुम चाहो तो trap door भी लगा सकते हो अभी हम लोग इसको तोड़ देते हैं यहाँ फालतू था तो यह देखो यह कितना simple और easy था अब हम लोग next मनाने वाले cannon को तो cannon मनाना तो और भी जादा simple है तो इसके लिए हमें जो भी materials चाहिए और इसके बाद हम लोगों के यहाँ से okay slab को place कर देना है I mean stairs को और इसके बाद हम लोग को slab लगाएंगे फिर दूसरी तरफ इस्टेयर लगाएंगे और इसकी direction में सीधी कर देते हैं इसके बाद हम लोगों को लगाने okay trap door ताकि यह उसके वील की तरह लगें अब यहाँ पर हम लोग polish deep slate का block लगा देंगे और उसके बाद उसकी wall को लगा देंगे और इसको हम लोग और आगे बढ़ा सकते हैं तो भी जितनी बड़ी करने तो मतनी बड़ी कर सकते हो तो यहाँ से हम लोग इसके नीचे एक trap door लगाते हैं spruce का और यह complete हो चुकिए बस एक pressure plate और उपर लगा देनी है और यह हमारी cannon भी बन चुकी है तो next बनाने वाले हम लोग wood की wall को इसके लिए हम लोग को को यह जो stripped वाले ओक की wood होते हैं इसको लेना पड़ेगा और यहाँ पर हम लोग दो दो को gap करके यहाँ पर wood को लगा देंगे अब तो महारे wall जितनी बड़ी करने तो मुत नहीं कर सकते हो तो यहाँ पर इसको लगाने के बाद हम लोग इसके उपर लगा देंगे इसके slabs को और इनहीं slabs को हमें इन दोनों के बीच में भी लगाना है जैसे मैं यहाँ पर लगा रही हूँ और इसको यहाँ से भी हम लोग बंद कर देंगे इसके बाद हम लोगों को लगाने ओक के बना सकते हैं उसके रहे तुम्हें लगानी होगी पॉलिष्ट एंडेसाइट उसके बाद चिजल्ड स्टोन ब्रिक्स और उसके उपर एक स्टोन का स्लाव लगाना है इसको भी हम लोग दो के गैप में बनाएंगे और सिंपल सेम तरीका यहां पर भी हमें कर देना है तो अब हमें इस वॉल को कंप्लीट करने के लिए कबल स्टोन लगा देने होंगे यहां पर हम लोग तीन कबल स्टोन लगाएंगे उसके बाद उसके बगल में हम लोग एंडेसाइड लगा देंगे सेम हम लोगों को इधर भी करना और यहां खाली जगा पर अंडे साइड लगा सकते हैं और अब हम लोगों को यहां पर बस इसके उपर ट्रापडो लगा देने इस पूरूस के लगा देंगे हम लोग और इसके बाद यहां पर इनके बीच में बटन्स को लगा देना है जिससे ये काफी जादा अच्छा लूग देंगे और अगर तुम्हें ऐसे में पसंद नहीं आ रहे तो तुम चाहो तो उसको break करके भी बना सकते हो और इसको पीछे भी लगा सकते हो तो जैसे कि तुमने अगर इसको break कर दिया है और फिर उसके बाद तुम इसको पीछे लगाना चाहो तो तुमें से पीछे भी प्लेस कर सकते हो वो भी काफी अच्छा लगता है तो नेक्स्ट हम लोग करने वाले है प्लांट कर बिल्ड तो हम लोग अपने फ्लावर को इस तरीके से प्लेस करते हैं आज हम लोग डिफरेंट तरीके से करने वाले हैं तो यहाँ पर हमें बैरल को प्लेस कर देना है अब इसके उपर हम लोग लगा देंगे फ्लावर पॉर्ट को सेम इधर भी लगा देना है और इसके उपर फ्लावरिंग अजेलिया लगा देंगे अब हमें यहाँ पर दोनों को ओक के लीव्स लगा दे नहीं है फ्लावरिंग अजीलिया जो भी लीव्स के ब्लॉक तुम्हें अच्छे लगे और ये तुम्हारे फ्लावर से जादा बैटर लग रहे हैं तो गाइस, I hope तुम्हें आज के बिल्ट्स अच्छे लगे हैं और अगर लगे हैं तो वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब कर दें विलतार लिंग हैं